नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं आपका यूट्यूब चैनल Internet Se Sikho में। दोस्तों, जिन कैंडिडेट्स ने अभी तक बिहार लघु जल संसाधन विभाग में फॉर्म को फिलअप नहीं किया है, वो जल्द से जल्द फॉर्म को फिलअप कर लें, क्योंकि उसका जो है लास्ट तिथि जो है इकतीस एक दो हज़ार बीस की रखी गई है और इकतीस तारीख के बाद आप किसी भी प्रकार की इस इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आप हमारे थंबनेल में देख सकते हैं कि बिहार लघु जल संसाधन विभाग भर्ती, बिहार में नई अभियंता भर्ती 2020 और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है और अप्लाई ऑनलाइन डेट का भी इसका हो चुका है और क्या-क्या इसमें है मैं आपको सारी जानकारी इसमें बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, आप लोगों से अनुरोध है कि इसके अंत तक आप लोग बने रहेंगे। और दोस्तों, जो मेरे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं उनसे अनुरोध है कि मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और घंटे के बटन को जरूर प्रेस कर देंगे, ताकि जो भी वीडियो मैं बनाता हूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और सबसे पहले आप हर न्यूज़ की जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। तो जल्दी चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ क्या-क्या उसके न्यूज़ में दिया गया है और कौन से पदे हैं वो भी मैं बता देता हूँ। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, लघु जल संसाधन विभाग में 200 जेई संविदा पर होंगे बहाल। जी हाँ दोस्तों, जो 200 जेई की जो जूनियर इंजीनियर होंगे उनकी जो है संविदा पर होंगे बहाल। और राज्य के लघु जल संसाधन विभाग में 200 जूनियर इंजीनियर की बहाली संविदा पर होगी और संविदा के आधार पर नियोजन अधिकतम एक साल के लिए होगा। इसके लिए आवेदन की अंतिम तिथि जो है आपकी वो 31 जनवरी 2020 की है और आवेदन केवल ऑनलाइन के माध्यम से ही आपको ये लिया जाएगा। तो इसका जो ऑनलाइन का आवेदन है, जहां से आप लोग आवेदन करेंगे, ऑनलाइन करेंगे, उनकी जो वेबसाइट है वो ये वेबसाइट है इसकी, जो कि minor irrigation Bihar dot G O V dot in है। ये इसकी ऑफिशियली वेबसाइट है। आप इसी ऑफिशियली वेबसाइट पे जा कर के आप अपना ऑनलाइन कर सकते हो। और इसकी जो वेबसाइट है पर भी इसका सारा नोटिफिकेशन भेजा जा चुका है। और चुने गए उम्मीदवारों को जो है महीने के सत्ताईस हज़ार रुपये सैलरी के रूप में मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, इसमें साफ तौर पे बोल दिया गया है कि आपको सत्ताईस हज़ार सैलरी आपको मिलेंगे। ये रही सैलरी के बारे में। और जो इसकी जो ऑनलाइन की जो वेबसाइट है, ये वेबसाइट, ये उसकी वेबसाइट है ऑनलाइन की, और इसकी अंतिम तिथि जो है तीस एक जनवरी 2020 की रखी गई है। और इसके अलावा सरकारी सुविधाएं और भत्ते के भी समय-समय पर दिए जाएंगे। इन पदों के लिए चयन मेरिट के आधार पर होगा। इसके साथ ही जिन उम्मीदवार को काम का अनुभव है उन्हें वरीयता भी दी जाएगी। निकाले गए पदों में डेढ़ सौ जूनियर इंजीनियर होंगे और जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल के जो होंगे वो पचास पद होंगे। यानी कि जो जूनियर इंजीनियर में सिविल किए हुए हैं उनके लिए डेढ़ सौ पदे हैं और जो मैकेनिकल किए हुए हैं जूनियर जूनियर इंजीनियर के लिए के, के तरफ से उन्हें जो है पचास पद मिले जाएंगे। और इन पदों पर आरक्षित जो होगी श्रेणी से लेकर के महिला उम्मीदवार तक को, को जो है सरकारी नियमों के अनुसार आरक्षण दिया जाएगा। इसके लिए जो है एक आठ दो हज़ार उन्नीस को उम्मीदवार की न्यूनतम आयु 18 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम सैंतीस वर्ष, यानी कि जो जिनका जो है एक आठ दो हज़ार उन्नीस तक में 18 वर्ष होता है वही जो है इस वैकेंसी के क्वालिफाई होंगे और जिनका 18 वर्ष से कम होता है उन्हें इसमें फॉर्म भरने की अनुमति नहीं दी जाएगी। और इसकी जो अधिकतम उम्र होती है जो होती है वो सैंतीस वर्ष की होगी और इसमें जो है इससे अधिक नहीं होना चाहिए। और आरक्षित कोटि की को सरकारी नियमों के मुताबिक ऊपरी आयु सीमा में छूट भी दी जाएगी। तो दोस्तों ये इसकी न्यूज़ थी, मैंने आपको क्लियर कर दिया है। और दोस्तों इसमें 200 जेई की जो होंगे, जो कि सिविल इंजीनियर के जो होंगे वो उनके डेढ़ सौ पद होंगे और 50 होंगे मैकेनिकल के लिए। तो दोस्तों मैंने आपको यह सब सारी बातें क्लियर कर दी है। अगर आपको हमारे ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करेंगे और इतना शेयर करेंगे ताकि जो भी कैंडिडेट्स इसके लिए एलिजिबल होंगे वो इस फॉर्म को भर सकेंगे। और दोस्तों इसे किस तरह से अप्लाई करने हैं और इसका क्या स्टेप बाय स्टेप है मैं आपको अगले वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि किस तरह से इसे फॉर्म को भरा जाता है। तो दोस्तों हमारा इस यूट्यूब चैनल में आप सबों का धन्यवाद।